Friends, my name is Swapnil Srivastava और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल NAYI RAFTAAR। फ्रेंड्स, अगर आज के टाइम में अगर आप एक लैपटॉप लेने का सोच रहे हैं और कंफ्यूजन है कि आप कौन सा लें, तो आज के वीडियो में हम कुछ लैपटॉप्स देखते हैं जो आपके लिए काफ़ी सही होंगे। जनरल वर्क्स जो होते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छे हैं। मतलब अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है। अगर आपका ऑफिस वर्क है तो भी आप इसमें आराम से कर सकते हैं। आप इसमें एडिटिंग भी आराम से कर सकते हैं। आप हल्के फुल्के गेम्स भी इसमें खेल सकते हैं। मतलब ओवरऑल सारे काम के लिए ये बहुत अच्छे हैं। और एक ये नॉर्मल बजट के सारे लैपटॉप्स हैं। नॉर्मल बजट मतलब ये थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड से स्टार्ट होते हैं और अप टू फिफ्टी थाउजेंड तक जाते हैं। और इस बजट में लैपटॉप आपके काफ़ी सही हैं, बहुत अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ हैं। और सबसे मेन बात कि जो लैपटॉप मैंने सेलेक्ट किया है वो काफ़ी नए सेलेक्ट किए हैं, ताकि इन फ्यूचर भी आपको कोई दिक्कत ना आए। अगर आप आज लैपटॉप लेते हैं तो आराम से आप तीन चार साल तक यूज़ कीजिए, कहीं कोई दिक्कत आपको उसमें नहीं आएगा। और इन सारे लैपटॉप के Buy Links मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जो प्राइस अभी मैं बोल रहा हूं वो अभी के डेट में है। प्राइस अभी इतना ज़्यादा फ्लक्चुएट हो रहा है कि हो सकता है जब आप इसे देखें तो प्राइस आपको कुछ और आए। और प्राइस अभी बहुत ज़्यादा अप होते जा रहा है, लगातार प्राइस बढ़ ही रहा है। तो अगर आपको लैपटॉप लेना है तो राइट टाइम है, कोशिश कीजिए जल्दी से जल्दी लीजिए। तो चलिए वीडियो अपना स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं।
सेलेक्ट किया है वो आता है एचपी के तरफ से, HP fifteen. HP fifteen ये तो आपका 2021 मॉडल है, मतलब लेटेस्ट लैपटॉप है। अगर मैं आपको इसका स्पेसिफिकेशन बताऊं तो इसमें आपको इंटेल का कोर i3 eleven generation दिया हुआ है। मतलब i3 eleven generation है ना, कितना लेटेस्ट लैपटॉप है आपको समझ में आ ही रहा है। रैम की बात करें तो आपका एट जी बी का इसमें रैम दिया हुआ है। स्टोरेज आपका वन टी बी का एच डी डी दिया हुआ है। डिस्प्ले की बात कर ले तो आपका 15.6 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले दिया हुआ है। विंडोज़ 10 इसमें आपको प्री इंस्टॉल्ड मिलेगा। अगर इसके प्राइस की बात करें तो ये अभी के डेट में थर्टी सेवन नाइन नाइन्टी यानी थर्टी एट थाउजेंड में आ रहा है। तो देखिए थर्टी एट थाउजेंड में i3 eleven generation आठ जी बी रैम दिया हुआ है, तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है, आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। इंटेल नहीं और ए एम डी लवर हैं तो भी मैं आपके लिए एक लैपटॉप लाया हूँ सेम आपके एच पी की तरफ से। इस मॉडल का नाम भी आपका एच पी फिफ्टीन दो हज़ार इक्कीस यानी दो हज़ार इक्कीस मॉडल ही है, लेकिन इसका आपको प्रोसेसर आप इसमें दिया हुआ आपका Ryzen three three two five zero. RAM आपका सेम इसमें भी आपका एट जी बी का रैम दिया हुआ है। स्टोरेज यहाँ पे आपको डिफरेंस मिलेगा, यहाँ पे आपको वन टी बी का H D D plus two fifty six G B का एस एस डी दिया हुआ है। मतलब उससे आपका लैपटॉप काफ़ी फास्ट हो जाएगा। आपका डिस्प्ले इसमें 15 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले है। पिछले वाले में आपका 15.6 इंच था, इसमें आपका 15 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले है। विंडोज़ 10 प्री इंस्टॉल इसमें भी आपको दिया हुआ है। इसके प्राइस की बात करें तो ये थर्टी नाइन थाउजेंड नाइन नाइन्टी आपका यानी फोर्टी थाउजेंड में आ रहा है। तो देखिए आपको टू फिफ्टी सिक्स जी बी का एस एस डी इसमें एडिशनल आपको देखने को मिल रहा है, प्लस आपका Ryzen three three two five zero दिया हुआ है। तो फोर्टी थाउजेंड में आप ये भी ले सकते हैं। और अगर आपको एस एस डी की ज़रूरत नहीं है तो फिर आप i3 eleven generation thirty seven thousand में भी ले सकते हैं।
आप पे डिपेंड करता है कि आपको कौन सा लैपटॉप लेना है। मेरे तरफ से आप दोनों लैपटॉप ले सकते हैं, कहीं आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो अब जो हम लैपटॉप ले रहे हैं वो सब आता है आपका असूस की तरफ से। तो वो जो थर्ड लैपटॉप हमारा आ रहा है, जो असूस का पहला लैपटॉप है, वो है आपका असूस का vivobook 15। ये 2020 का मॉडल है, मतलब ज़्यादा पुराना नहीं है, पिछले साल का ही मॉडल है। अगर मैं इसका स्पेसिफिकेशन आपको थोड़ा सा बता दूं तो इसमें आपको Intel core i three one double zero five G one processor दिया हुआ है, मतलब i3 टेंथ जनरेशन दिया हुआ है। काफ़ी फास्ट है, कहीं आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर प्रोसेसर के बारे में थोड़ा सा मैं और आपको बता दूं तो 1.2 गीगाहर्ट्ज़ का आपका बेस और बूस्ट आप 3.4 गीगाहर्ट्ज़ तक इसको कर सकते हैं। डिस्प्ले की बात करें तो 15.6 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले आपको इसमें दिया हुआ है। रैम आपका चार जी बी का रैम दिया हुआ है। स्टोरेज आपका वन टी बी का एच डी डी इसमें दिया हुआ है। विंडोज़ 10 आपका प्री इंस्टॉल्ड है। प्राइस की बात करें तो ये अभी के रेट में थर्टी फोर एट सेवेंटी, मतलब थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास इसमें मान सकते हैं। काफ़ी अच्छा लैपटॉप है असूस की तरफ से, लेकिन एक प्रॉब्लम जो मुझे दिखता है कि थर्टी फाइव थाउजेंड में सिर्फ चार जी बी का रैम दिया हुआ है। तो अगर रैम आप एडिशनल इसमें और लगा सकते हैं तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस इसमें आपको मिलेगा। और अगर आपका जनरल वर्क है, मतलब जैसे आपका एजुकेशन से रिलेटेड वर्क है या ऑफिस के कॉमन वर्क है, तो, तो आपका चार जी बी रैम में भी चल जाएगा। अदरवाइज़ फिर आप थोड़ा सा रैम बढ़ा लीजिए और आपको फिर परफॉर्मेंस बहुत अच्छा मिलेगा। मेरा रिकमेंडेशन है कि आप ये लैपटॉप भी बिल्कुल ले सकते हैं। अगर आपको i3 से और ऊपर का लैपटॉप लेना है, मतलब i5 प्रोसेसर के साथ जाना है, तो जो नेक्स्ट लैपटॉप हमारा आ रहा है वो i5 प्रोसेसर का है और वो है आपका असूस की तरफ से Asus vivobook 14। ये भी आपका 2020 का आपका एडिशन है, तो मतलब काफ़ी पुराना मॉडल नहीं है, नया ही आप इसको मान सकते हैं। इसका स्पेसिफिकेशन मैं अगर आपको बताऊं तो इसमें आपको इंटेल का core i five one zero three five G one processor दिया हुआ है, मतलब आई फाइव टेंथ जनरेशन दिया हुआ है। फ्रीक्वेंसी की अगर बात कर ले तो वन पॉइंट जीरो गीगाहर्ट्ज़ का बेस और बूस्ट अप टू 3.6 गीगाहर्ट्ज़ इसमें दिया हुआ है। डिस्प्ले आपका 14 इंच का फुल एच डी डिस्प्ले दिया हुआ है। रैम आकार आपका आठ जी बी का रैम दिया हुआ है इसमें। स्टोरेज आपका वन टी बी का एच डी दिया हुआ है। विंडोज़ 10 इसमें प्री इंस्टॉल्ड आपको दिया हुआ है। अभी की डेट में इसका प्राइस 46,000 के आसपास आपको बता रहा है, या फिर एग्जैक्ट 46,200 आपका बता रहा है। तो देखिए फोर्टी फाइव, फोर्टी सिक्स थाउजेंड तक अगर ये आपको प्राइस में मिल जाता है तो ये लैपटॉप काफ़ी अच्छा है, आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। कई बार ये इससे ऊपर चला जाता है तो फिर आप इसको मत लीजिए, लेकिन 43, 44 से लेकर 46 के बीच में अगर मिलता है तो आप इसको बिल्कुल ले सकते हैं। अब एक लास्ट लैपटॉप, अगर आप गेमिंग लवर हैं, अगर आपको गेम्स खेलना है तो आपके लिए खासकर ये ज़्यादा अच्छा है, और आप video editing करते हैं वो भी हाई लेवल का, तो भी ये लैपटॉप आपका काफ़ी काम आएगा। और ये लैपटॉप भी है आपका असूस के तरफ से ही, Asus vivobook 14, 2020।
मॉडल है, लेकिन थोड़ा स्पेसिफिकेशन इसका सुनिएगा आप। इसमें भी देखिए आपका सेम प्रोसेसर दिया लास्ट वाला, आई फाइव का one zero three five G one, मतलब आई फाइव टेन जनरेशन दिया हुआ है। फोर्टीन इंच का same full H D display दिया हुआ है, रैम सेम आपका एट जी बी का दिया हुआ है। स्टोरेज यहाँ पे देखिए आपको वन टी बी का एच डी डी दिया हुआ है, plus two fifty six G B का एस एस डी भी दिया हुआ है। तो एक तो एस एस डी आ गया two fifty six G B का, तो लैपटॉप काफ़ी फास्ट हो गया। अब मेन चीज़ जो इसमें आ रहा है, इसमें आपको दो जी बी का GeForce M X one thirty graphics दिया हुआ है, मतलब दो जी बी का आपको ग्राफिक्स कार्ड दिया हुआ है। और ग्राफिक्स कार्ड का रेट अभी आपको मालूम ही है, तो अगर प्री इंस्टॉल्ड आपको ग्राफिक्स मिल रहा है तो बहुत अच्छा है ये। आपको विंडोज़ टेन होम दिया हुआ है। अभी के डेट में इसका प्राइस आपको फिफ्टी थ्री नाइन नाइन्टी, मतलब फिफ्टी फोर थाउजेंड दे रहा है। तो देखिए फिफ्टी फोर थाउजेंड में भी काफ़ी अच्छा है, क्योंकि इसमें आपको ग्राफिक्स कार्ड दिया हुआ है। तो अगर gaming और हाई एंड आपका एडिटिंग का काम है तो आप इसके साथ जा सकते हैं। अदरवाइज जो पिछला मॉडल मैंने आपको बताया था, आप विदाउट ग्राफिक्स कार्ड वाला फोर्टी सिक्स थाउजेंड वाला वो भी ले सकते हैं, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आपका स्टूडेंट या फिर आपका स्टडी से रिलेटेड कोई काम है तो जो अब असूस का पहला लैपटॉप हमने बताया था, आप उसको भी कंसिडर कर सकते हैं। मतलब ओवरऑल सबके लिए मैंने यहाँ पे लैपटॉप सेलेक्ट करके बता दिया। आपका पर्पस कुछ भी हो, आप इसमें काम आराम से कर सकते हैं। ये कुछ सेलेक्टेड लैपटॉप थे आज की रेट में, जो कि मल्टीटास्किंग के काम आएंगे और under the price range of thirty five to fifty thousand के बीच में ये है। अगर आपको किसी और मॉडल का लैपटॉप चाहिए या आपका पर्पस कुछ और है, बजट कुछ और है, तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं वैसे लैपटॉप भी आपको ज़रूर बता दूंगा। और इन सारे लैपटॉप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से इसे चेकआउट ज़रूर कर सकते हैं। तो बस यही था आज के वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। Take care.